कितना बड़ा कमिटमेंट है आपका, ये सब देखा जाता है आपको। सोने की छुरी पेट में खाने के लिए नहीं होती है।
राजनीति के पंडित मानकर चल रहे थे कि राजस्थान में कांग्रेस टूटेगी जरूर। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विधायकों का हिसाब किताब मिला लिया था कि पायलट खेमे के बगैर भी सरकार बचा लेंगे। बात इतनी बिगड़ गई कि sachin pilot को उप मुख्यमंत्री और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष के पद से हटा दिया गया।
श्री sachin pilot जी को उप मुख्यमंत्री और मंत्री पद के भार से फौरी तौर से मुक्त किया जाता है।
लेकिन जिस वक्त rajasthan congress की कहानी में बंटवारे का क्लाइमैक्स आया, उसके बाद कहानी एक मोड़ पर मुड़ गई और फिर एंट्री हुई Priyanka gandhi की। अब आप इसे प्रियंका का पंच कहें या गहलोत पायलट के बीच पंच परमेश्वर की भूमिका, कांग्रेस की पलटी हुई गाड़ी को वो पटरी पर ले आई।
Priyanka gandhi की तमाम कोशिशों के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व उप मुख्यमंत्री sachin pilot एक जाजम पर आ तो गए, लेकिन विधायक दल की बैठक में इशारों इशारों में दोनों के बीच जंग के व्यंग्य बाण भी चले। इस बारे में यही कहा जा सकता है कि दोनों को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की कविताएं पढ़नी चाहिए, जिसमें उन्होंने कहा था, छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता, टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता।
पायलट को अभी कोई पद नहीं मिला है, लेकिन अब उनका सत्य न परेशान है न पराजित। 3 सदस्यों वाली कमेटी से उस सत्य को चमक मिलेगी।
हम सब चाहते थे कि जो इश्यूज हमारे हैं उसकी सुनवाई की जाए और अंत में अब कांग्रेस अध्यक्ष के लेवल पर जब बात हुई, सुनवाई हुई, कमेटी का गठन हुआ, मुझे लगता है कि समयबद्ध तरीके से इन सब समस्याओं का समाधान भी होगा और जो तमाम इश्यूज हमने टेकअप किए थे उसका सकारात्मक समाधान ढूंढने की दिशा में हम बढ़ रहे हैं।
अब आप राजस्थान की राजनीति की उस क्रोनोलॉजी को समझिए जिसमें प्रियंका की एंट्री हुई। सोमवार को Priyanka gandhi ने दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक 2 घंटे तक sachin pilot से बातचीत की। उसके बाद उसी रात 10 बजे पायलट खेमे के विधायकों से मुलाकात की। उस मुलाकात के बाद पायलट पहली बार मीडिया से रूबरू हुए, कांग्रेस के प्रति अपने प्यार का इजहार करने के लिए।
मैंने अपनी राजनीति में हमेशा सच्चाई और सिद्धांत का सहारा लिया है और आज भी कोई पद की लालसा नहीं है। पद आते हैं चले जाते हैं, लेकिन पब्लिक का कॉन्फिडेंस, लोगों की दुआएं और जो विश्वास हमने कायम किया है वो अटूट रहे। मैंने कोई मांग नहीं रखी है, ना पद की ना पोस्ट की। जब जब पार्टी ने मुझे दायित्व दिया है मैंने पूरी निष्ठा ईमानदारी से उस काम को निभाया है।
प्रियंका से मुलाकात के अगले दिन ही पायलट जयपुर चले गए, लेकिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इस सुलह समझौते से बहुत सहज नहीं थे। वो पहले जैसलमेर में अपने खेमे के विधायकों से मिलने चले गए, वहां से लौटे तो जोधपुर में अपने घर और फिर जयपुर में अपने मुख्यमंत्री आवास में। लेकिन Priyanka gandhi सोमवार की बैठक तक ही सीमित नहीं रहीं।
प्रियंका ने कल रात ही संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल को जयपुर भेजा, जहां रात में फेयरमोंट होटल में उन्होंने गहलोत खेमे के विधायकों से मुलाकात की। आज सुबह Priyanka gandhi वेणुगोपाल के संपर्क में लगातार रहीं। प्रियंका का संदेश वेणुगोपाल ने गहलोत समर्थक विधायकों तक पहुंचाया कि नफरत से नफरत और प्यार से प्यार बढ़ता है। प्रियंका की ये कोशिश रंग लाई और विधानसभा में बहुमत साबित करने से पहले कांग्रेस के दोनों खेमों के विधायकों ने एक साथ हाथ उठाकर समर्थन की हामी भरी। जिस तरह दिग्विजय सिंह और कमलनाथ के भरोसे कांग्रेस ने मध्य प्रदेश गंवा दिया, वैसे ही कहीं गहलोत के कारण राजस्थान न चला जाए, इसमें प्रियंका ने एक पायलट को साधकर कई निशाने लगा दिए।